What is up, what is up guys, welcome to the channel. मेरा नाम है शिवम और आज हम बात करेंगे solana के बारे में, जो एक रिडिकुलसली फास्ट Blockchain है। रिडिकुलस, जब मैं बोल रहा हूँ रिडिकुलस मतलब रिडिकुलस। तो जस्ट आपको एक एग्जांपल दे दिया जाए तो इथीरियम अभी जो है अराउंड 15 ट्रांजैक्शंस के आसपास आप इथीरियम का जो है थ्रूपुट पकड़ सकते हो पर सेकंड का। solana जो है 60,000 ट्रांजैक्शंस पर सेकंड, यस 60,000। अ, इसमें क्लासिकली solana की, इससे पहले कि मैं solana में घुसूं, इथीरियम की अगर फॉर एग्जांपल बात की जाए, क्योंकि हम बहुत सारे लोग solana को जो है Ethereum killer भी बुला रहे हैं। solana स्पेसिफिकली अगर हम देखें कि ईथ 2.0 क्या कर रहा है, ईथ 2.0 जो इथीरियम के ट्रांजैक्शंस है उसको 1 लाख ट्रांजैक्शन पर सेकंड तक लेके जाएगा। पर इथीरियम का अगर आप ब्लॉक टाइम की बात करो तो इथीरियम फिर भी वो जो नंबर है वो नंबर टच नहीं कर पाएगा optimally, it is still going to be much lower than that. And उसकी वजह से जो इथीरियम का स्पीड है वो वैसा नहीं आएगा जो आज solana का आता है। Now solana की गाइस अगर बात की जाए, solana एक हाई थ्रूपुट Blockchain है जो प्रूफ ऑफ हिस्ट्री नाम का एक मैकेनिज्म यूज करता है। क्या करने के लिए? अपनी जो चेन है उसको एक तरह से सिक्योर करने के लिए। अब प्रूफ ऑफ हिस्ट्री पहले मैं आपको बता देता हूँ क्या है, फिर हम बाकी डिटेल में जाएंगे, फाउंडर्स, टीम और ये सब चीज़ों में। तो प्रूफ ऑफ हिस्ट्री में क्या होता है, अभी इन केस ऑफ solana हर 400 मिली सेकेंड में, मतलब 0.4 सेकेंड में एक स्नैपशॉट लिया जाता है, एक फ़ोटो ली जाती है कि इस टाइम पे क्या हुआ। उस फोटो की वजह से हर 0.4 सेकेंड पे जब वो फोटो ली जाएगी एक एल्गोरिदम के ज़रिए, वो फोटो बेसिकली क्या है, फोटो मतलब कैमरा वाली फोटो नहीं है, स्नैपशॉट है कि नेटवर्क का क्या सिस्टम है, अभी क्या चल रहा है। उसकी वजह से नंबर 1 जो ब्लॉक प्रोडक्शन है वो 0.4 सेकेंड का है। अब उसी हिसाब से यहाँ पे अगर हम स्नैपशॉट्स ले रहे हैं तो एक घड़ी जैसा सिस्टम बन जाता है वहाँ पे। वो घड़ी जैसा सिस्टम क्या करता है, तो मान लो 5 बार 0.4 सेकेंड्स की 5 फोटोज या 5 सिचुएशंस के बाद टाइम कितना बीत गया, 2 सेकेंड। ऑटोमेटिकली हमें पता है 2 सेकेंड बीत गए। तो इससे क्या है, इससे बेसिकली इस ये जो पूरा सिस्टम है इसको ये प्रूफ ऑफ हिस्ट्री बोलते हैं। दैट इज नंबर 1। इसमें अगर आप डिटेल में थोड़ा जाना चाहो, थोड़ा कॉम्प्लेक्स है सिचुएशन, पर आप जस्ट बेसिकली सोच लो कि यार शिवम बाल बना रहा है फॉर एग्जाम्पल, तो शिवम नहा के आया, बाल गीले हैं, सर पे हैं, एक फ़ोटो ले लिया, दूसरा फोटो लिया, मैं ऐसे ऐसे सर पे जेल लगा रहा हूँ, तीसरा फोटो लिया, मैंने हेयर ड्रायर निकाला, चौथा फोटो लिया, मैंने हेयर ड्रायर से बाल सुखाए, पांचवा फोटो लिया, मैंने सेट कर लिए। तो अब वो फोटो को मैं जंबल करके आपको दे दूँ तो पजल की तरह आप लगा पाओगे ना, पहले कौन सा आया, दूसरा कौन सा आया, तीसरा कौन सा आया। तो इस तरह से एक प्रूफ ऑफ हिस्ट्री बनाया जा सकता है जो solana बना रहा है। नाउ.
नंबर दो, solana के ऊपर जो डिसेंट्रलाइज्ड एप्लीकेशंस बनाना is very very straightforward and very efficient. And because जो solana का स्ट्रक्चर है जो उसके ऊपर की ट्रांजैक्शन फीस है, सो ट्रांजैक्शन फ़ी की अगर बात की जाए तो इथीरियम वगैरह से ये ऑलमोस्ट पचास गुना कम आपको फ़ी मिल जाती है। यहाँ पे अगर हम पोलका डॉट और ये सब जो भी अलग अलग और अभी जो सो कॉल्ड Ethereum killers या फास्ट ब्लॉकचेन्स हैं, right, which can be Cardano, Polkadot या इथीरियम के ऊपर जो कमिट चेन्स हैं जैसे कि पॉलीगॉन मैटिक, अगर हम वहाँ पे इनका फ़ी का कंपैरिजन करें तो वो सबसे काफ़ी ज़्यादा ये कम है। solana वालों ने दूसरी एक बहुत ही पॉजिटिव चीज़ निकाली है। नॉर्मली जब आप अभी इथीरियम देख रहे हो, राइट, इथीरियम को अपने आप को तेज़ करना है, अपने आप को स्केल करना है, तो इथीरियम को क्या करना पड़ रहा है, पूरा स्ट्रक्चर ही चेंज करना पड़ रहा है। प्रूफ ऑफ वर्क था वो गया भाड़ में, प्रूफ ऑफ स्टेक आ जाएगा, ये आ जाएगा, E I P one five five nine आ गया, फी बर्न मैकेनिज्म, ये सब उनको करना पड़ रहा है चीज़ें मैनेज करने के लिए, इथीरियम की स्पीड बढ़ाने के लिए, राइट। पर अगर आप solana की बात करो तो solana एसेंशियली बिना कुछ चेंज किए हर दो साल में लिटरली ऑलमोस्ट डबल फास्ट हो सकता है। अभी वो कैसे? नाउ मैं तो आता हूँ इलेक्ट्रॉनिक्स वर्ल्ड से, तो वो जब मैंने रिसर्च किया तो मुझे मूर्स लॉ का काफ़ी सुनाई दिया, तो मेरे दिमाग में तो पल, मेरे पल्ले पड़ गया। तो अगर बाई चांस आप इलेक्ट्रॉनिक साइड से नहीं हो तो मूर लॉ बहुत सिंपल सी चीज़ है। मूर लॉ के हिसाब से जो ट्रांजिस्टर्स होते हैं, अभी ट्रांजिस्टर्स क्या हैं, ट्रांजिस्टर्स मतलब जो हमारे आप बोलो माइक्रोचिप्स जितनी भी हो गई, जो हमारे जीपीयू चलाते हैं, हमारे सीपीयू चलाते हैं, अभी अलग-अलग तरह के होते हैं। हम लोग अगर आप इलेक्ट्रॉनिक्स कम्युनिकेशन वाले हो तो आपको एनपीएन ट्रांजिस्टर, पीएनपी ये सब पता होगा। तो ये जो ट्रांजिस्टर्स हैं, इसमें जब एक चिप की हम बात करें जीपीयू, उसके अंदर हज़ारों लाखों ट्रांजिस्टर्स होते हैं, ठीक है। नाउ मूर्स लॉ के हिसाब से जिस तरह से हार्डवेयर का डेवलपमेंट बेटर होता जा रहा है, हर दो साल में नंबर ऑफ ये जो चिप्स हैं एसेंशियली या वो जो डबल हो जाता है in what, in a GPU and in a CPU. तो solana ने एक ऐसा तरीका निकाला है कि वो जीपीयूज और सीपीयूज के ऊपर रिलाई करके अपना जो चेन है उसको, उसका जो काम है चलता रहेगा। अगर जीपीयूज और सीपीयूज हर दो साल में डबल तेज हो रहे हैं, right, according to Moore's law, that means essentially Solana minimum तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा। अभी आप वो एग्जैक्टली दो पर दो गुना बढ़ता है, दो गुना से कम बढ़ता है, वो टाइम बताएगा, बट ऑटोमेटिकली उससे solana बढ़ जाता है। क्यों? क्योंकि solana जिस तरह से ट्रांजैक्शंस या अपना जो सिस्टम है वो रन करता है, वो ऐसा करता है कि जीपीयू के अगर मान लो अलग-अलग कोर्स हैं या आपके सीपीयू में अलग-अलग कोर्स हैं, वो कोर्स में पैरेलल में प्रोसेस चलेंगे। तो छः कोर हैं, छः प्रोसेस चल रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल छः की जगह आठ कोर आ गया तो आठ प्रोसेस हो गए, बारह कोर आ गया, बारह प्रोसेस लाइन में चलेंगे। तो आप छः कोर वाला प्रोसेसर यूज़ कर रहे थे और आप solana के वैलिडेटर हो, आपने बारह कोर सीपीयू लिया, डबल हो गई कैपेसिटी, ऑटोमेटिकली सब डबल हो गया वहाँ पे, क्योंकि पैरेलल प्रोसेसेस यहाँ पे ये रन करते हैं। नंबर दो, वैलिडेटर्स की बात की जाए तो यहाँ पे solana के पास ऑलमोस्ट साढ़े छः सौ सात सौ कुछ वैलिडेटर्स हैं। नाउ अभी ये इन्फॉर्मेशन क्रॉस वेरीफाइड है तन्मय भट्ट के वीडियो से, you can also check out his video on Solana, बहुत अच्छे से उन्होंने समझाया है। And so I I cross check the latest date, rather latest number on solana validators, क्योंकि solana के जो वैलिडेटर्स हैं वो ऐसा है कि इथीरियम में तो बहुत सारे वैलिडेटर्स हैं, solana की अगर हम बात करें तो solana में टोटल वैलिडेटर्स मैं अभी वही निकाल रहा हूँ, धीरे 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 हमें बढ़ते चाहिए होंगे। इथीरियम में आपको वैलिडेटर बनना है तो आपको बहुत सारा ईथ चाहिए होता है, थर्टी टू इथीरियम आपको चाहिए होता है। solana में आपको वैलिडेटर बनने के लिए कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, आपको मिनिमम ऐसा कोई नंबर नहीं है कि मिनिमम इतने solana आपके पास होने ही चाहिए ही चाहिए, ऐसा तो कुछ सीन है नहीं। ना अगर मैं वैलिडेटर्स की बात करूँ, solana का मेरे पास नंबर निकल आया, मैं स्क्रीन शेयर करता हूँ और आपको दिखाई देता हूँ एक्चुअली। तो solana के जो वैलिडेटर्स है guys, they are eight hundred and sixty three validators right now. Now एक इंटरेस्टिंग चीज़ ये है, हम जब अभी फाउंडिंग टीम की बात करेंगे तब मैं आपको बताऊंगा। तो हम वहाँ चलते हैं कॉइन मार्केट कैप पे एज यूजुअल, अब मैं आपको सब चीज़ें दिखाता हूँ। एंड गाइज एज ऑलवेज आगे बढ़ने से पहले एक तो फाइनेंशियल फंडा चैनल चेकआउट कर लो, वहाँ पे मैंने एक नई सीरीज स्टार्ट की है, हफ्ते में दो दिन आपको स्टॉक मार्केट की न्यूज़ भी मिलेगी वहाँ पे, बाकी इन्वेस्टिंग के वीडियोस और ये सब तो मिलता ही है। तो लास्ट वीडियो अगर आप देखो, क्रेडिट कार्ड्स कैसे यूज़ करके पैसे बनाए सकते हैं, मैं कैसे हर साल ऑलमोस्ट पचास हज़ार रुपये बनाता हूँ क्रेडिट कार्ड यूज़ करके, वही चीज़ें करके जो मैं वैसे भी करने वाला था। तो मैंने फाइनेंशियल फंडा चैनल पे वीडियो डाला है, आप ज़रूर चेकआउट कर सकते हो, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और पिन वाले कमेंट में मिल जाएगा। दूसरा गाइस, टेलीग्राम, ऑफिशियल टेलीग्राम का लिंक भी डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, उसी लिंक से ज्वाइन करें और कहीं से मत ज्वाइन करें। स्कैमर्स हैं जो मेरा नाम यूज़ करके अलग अलग टेलीग्राम ग्रुप्स और ये सब खोल के बैठे, नंबर वन। नंबर दो, अगर आपसे मेरे नाम से कोई भी पर्सनल मैसेज पे बात कर रहे हैं टेलीग्राम पे या कहीं पे, व्हाट्सएप पे या टेलीग्राम पे, तो आप स्कैम किए जा रहे हो। मैं किसी को पर्सनल मैसेज नहीं करता, मेरा नंबर नहीं देता, मेरा कुछ भी पेड सर्विस नहीं है, तो एक रुपया भी किसी को मत दें जो मेरे नाम से आपसे पैसा मांगता है, ना ट्रेडिंग के लिए ना सिग्नल के लिए, एक रुपया भी नहीं देना है किसी को, मेरा कुछ भी पेड नहीं है। हंड्रेड परसेंट चीज़ें हैं जो हैं यहाँ हैं चैनल पे और टेलीग्राम चैनल पे, ऑफिशियल चैनल पे, और फ्री हैं। Now guys, solana की अगर बात की जाए, solana का जो करंट प्राइस है वो चल रहा है thirty nine point seven eight dollars and Solana का जो हाईएस्ट प्राइस हमें देखने को मिला है fifty five point nine one dollars हमें देखने को मिला है। अब solana का अगर वैसे देखो तो solana ने डिप तो खाया मार्केट के साथ, बट धड़ाधड़ वापस आया, धड़ाधड़ वापस आया। इनफैक्ट फोर्टी टू डॉलर्स पे टच किया जब बाकी की मार्केट की वाट लग रखी थी।
ऑफ कोर्स मिनिमम हमें जो solana ट्वेंटी थ्री डॉलर्स पे भी देखने को मिला है, करंट ऑलमोस्ट फोर्टी डॉलर्स, ये ऑलमोस्ट डबल चल रहा है देन वेयर इट वाज। तो आप देखो तो मार्केट में डिप में बहुत बेटर किया है इसने। क्यों? क्योंकि ये एक काफ़ी पॉपुलर ब्लॉकचेन जो है हो चुका है, नंबर चौदह पे चल रहा है दुनिया में। करंट जो इसकी मार्केट कैप है ten billion dollars, ten point eight billion dollars की है, almost eleven billion dollars is going to be the market cap. And मेरा ऐसा मानना है कि जैसे जैसे मार्केट बढ़ेगा ये बहुत खतरनाक तरीके से बढ़ेगा। सप्लाई और टोकनॉमिक्स की अगर बात करें गाइस, ऑलमोस्ट इसकी 500 मिलियन solana टोकन की सप्लाई है, जिसमें से 272 मिलियन solana टोकन जो है वो सर्कुलेटिंग है एंड ये डेटा कॉइन मार्केट कैप वालों की तरफ से वेरीफाइड है। नाउ बात कर लेते हैं थोड़ा सा डिटेल में कि Solana is a highly functional open source project that banks on blockchain का परमिशनलेस नेचर। 2017 में स्टार्ट हुआ था, officially launched in March 2020 by Solana Foundation with headquarters in Geneva, Switzerland. Switzerland में आपको पता होगा बहुत सारे ब्लॉकचेन वालों के जो हैं हेडक्वार्टर्स, इनपुट आउटपुट, हांगकांग जो एसेंशियली कार्डानो का एक पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है, वो लोग भी तो स्विट्जरलैंड बेस्ड काफ़ी सारे यहाँ पे हमें प्रोजेक्ट देखने को मिलते हैं। तो ये है, it is design to facilitate decentralised app creation. तो यहाँ पे अभी ऑलरेडी एक्सचेंज अगर हम बात करें तो एफ टी एक्स जो सैम बैंकमैन फ्रीड है उनके थ्रू बैक्ड एक solana पे एक्सचेंज भी बनाया जा रहा है जो बहुत खतरनाक तरीके से प्राइसिंग यहाँ पे करेगा। चेन लिंक वगैरह के साथ भी वो सब चीज़ों के लिए पार्टनरशिप है। तो proof of history, proof of underlying proof of stake system यहाँ पे जो चलता है। नाउ solana के फाउंडर कौन है? एंटोली याकोवेंको, जो एसेंशियली क्वालकॉम, अगर आपको नहीं पता तो क्वालकॉम एक टेक बेस्ड कंपनी रही है बहुत पुरानी। They manufacture chipsets, mobiles and ये सब चीज़ों के लिए खतरनाक, best in the world. Also उन्होंने एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर की पोजीशन भी होल्ड की है ड्रॉप बॉक्स पे। या तो ये याकोवेंको है। दूसरा है ग्रेग फिट्सगेरल्ड जो भी क्वालकॉम से आते हैं। एंड ये लोग, इनकी जो टीम है ओवरऑल गाइज, solana की जो टीम है, इंटेल, माइक्रोसॉफ्ट, ये क्वालकॉम, ड्रॉप बॉक्स, जितने टॉप बड़े बड़े कंपनीज हैं ना, वहाँ से जो टॉप लेवल इंजीनियर्स, अच्छे इंजीनियर्स हैं वो मिलकर और जो लोग हैं उन्होंने मिलकर यहाँ पे काम स्टार्ट किया है। इसमें से एक बहुत तगड़ी बात एक जो solana के बारे में शायद बहुत सारे लोगों को पता नहीं है क्योंकि यहाँ नहीं मिलेगी, इनमें से इनके एक को फाउंडर हैं Raj Gokal. So Indian and of course so Solana की टीम भी अगर आप देखो तो बहुत सारे इंडियन लोग हैं solana की टीम में। तो आप में से बहुत सारे लोग चाहते थे मैं इंडियन प्रोजेक्ट्स शेयर करूं, मे बी इंडियन ने स्टार्ट नहीं किया है 100% अगर देखा जाए तो, but one of the co founders as well as बहुत सारी टीम में जो लोग हैं solana के इंडियन है एंड इंडिया में काफ़ी ज़्यादा solana का जो आउटरीच है एंड solana की टीम है जो फोकस करती है, of course because of the talent that Indians have guys, ये सब चीज़ों को लेके, इंजीनियरिंग में लेके एंड टेक को लेके, you know.
तो ये मेरे हिसाब से बहुत ही एक अच्छी बात है। तो और कुछ नहीं तो इस चीज़ के लिए तो हमको solana को सपोर्ट करना ही चाहिए मेरे हिसाब से। Now solana का अगर हम शॉर्ट प्रोसेसिंग टाइम मैंने आप लोगों को बता ही दिया है 0.4 सेकंड्स का इनका ब्लॉक जनरेशन टाइम है। solana टोकन की अगर हम टोकनॉमिक्स की गाइस बात करें तो solana फाउंडेशन ने बताया कि 489 मिलियन टोकन जो रिलीज़ हुए थे और उसमें से 270 मिलियन जो थे आउट थे। तो solana टोकन का जो डिस्ट्रीब्यूशन था वो था कि 16 परसेंट इनिशियल सीड सेल में चला गया, 12.9 परसेंट एक फाउंडिंग मतलब फाउंडर सेल में निकल गया, 12.79 परसेंट solana डिस्ट्रीब्यूट हुए टीम मेंबर्स में और 10.46 परसेंट टोकन जो थे वो solana फाउंडेशन को दिए गए। solana फाउंडेशन मतलब जो भी उनको रन करना है चीज़ें, वो सब चीज़ों के लिए अगर कहीं पे लगता है तो all of that, because of all of that they can have this. Now आपको सिक्योरिंग का मैंने प्रोसेस बताई दिया है, सिक्योरिटी का proof of history over proof of stake यहाँ पे solana जो है यूज़ करता है। अगर बात की जाए गाइज हम solana एसेंशियली कौन कौन से आपको एक्सचेंजेस पे मिल जाएगा, I don't think there is an exchange in the world जहां आपको solana शायद ना मिले। Very very popular project number 14 पे चल रहा है, कुछ शायद गिनती के एक दो कोई एक्सचेंज होंगे जहां पे आपको ये नहीं मिल रहा, वहां पे भी कुछ टाइम में अगर नहीं है तो ये जो है आ जाएगा। अगर बात की जाए गाइज अगले बुल रन तक मार्केट कैप जो है, जैसे अभी हम 1.8 ट्रिलियन मार्केट कैप के आसपास आ, हम चल रहे हैं, rather rather 1.8 trillion, my bad, 1 point, या करेक्ट। सो मैं बेसिकली क्या चाहता हूँ या रैदर solana से क्या चाहता हूँ वाली बात यह, प्रिडिक्शन एसेंशियली वही होता है। सो solana अगर मार्केट जिस हिसाब से ग्रो कर रही है वैसे ग्रो करती है एंड हमें नेक्स्ट बुल रन एक अच्छे लेवल पे देखने को मिलता है। एंड solana का जो कॉन्सेप्ट है वो the way they are working on it, everything stays the same. I believe Solana में पोटेंशियल जो है because also of its supply and the demand, the ridiculous demand, Solana में डेफिनेटली जो पोटेंशियल है वो 100 टू 150 डॉलर्स जाने का पोटेंशियल solana रखता है मेरे हिसाब से। एंड स्पेसिफिकली अगर हम टेक्नोलॉजी की बात करें एंड वो सब चीज़ों की बात करें तो ये बहुत और ब्लॉकचेन से काफ़ी बेटर है, काफ़ी तेज़ है, तो हो सकता है हमें ये बहुत ही आगे जाता देखने को मिले। बट मेरा एक कंजर्वेटिव एस्टिमेट 100 टू 150 डॉलर्स के बीच का है। नाउ ये कब जाएगा मुझे नहीं मालूम, एसेंशियली किसी को नहीं मालूम। एंड क्या ये ज़ीरो जा सकता है? हर crypto project I guess bitcoin को शायद छोड़ के ज़ीरो जाने की कैपेबिलिटी रखता है। क्यों? Finally it all comes down to community and scams and all of those things. Solana team verified है, सो वो सब चीज़ें मेरे हिसाब से pretty secure, pretty strong project.
एंड क्या आपको अभी इन्वेस्ट करना चाहिए? अभी तो मार्केट बहुत पंप में चल रही है तो I can't suggest that वो आपको आपका टीए करके देखना पड़ेगा, क्योंकि मुझे आप में से बहुत सारे लोग पूछते हो कि अभी बाय कर लें क्या। एंड वो मैं आंसर इसलिए नहीं देता हूँ क्विकली उस पर लेके फिर मैं वीडियो रैपअप करता हूँ गाइस। इसलिए नहीं देता हूँ क्योंकि अगर मैंने आपको बता दिया कि आज खरीद लो, देन आप लाइफ भर मेरे पे डिपेंडेंट हो गए। क्या करने के लिए, अभी बेचूँ या ना बेचूँ, होल्ड करूँ या क्या करूँ, डर लग रहा है, एवरेज करूँ या क्या करूँ, ये सब चीज़ों के लिए आप लाइफ भर मेरे पे डिपेंडेंट हो जाओगे। ये अगर आपने गलती कर दी, अपने पैसे को लेके आप किसी और पे डिपेंडेंट हो गए, वो भी उस बंदे पे जो यूट्यूबर है, जो यूट्यूब पे वीडियोस बनाता है, आपके पर्सनल जान पहचान का नहीं है, जिसको आप फ़ोन नहीं कर सकते, बात नहीं कर सकते। It's a tough thing. अपने पैसे की जिम्मेदारी आप रखें। क्रिप्टो का बेसिक एम ही ये है। And this is my video about Solana guys. And जैसा कि मैं हमेशा बोलता हूँ, एजुकेशन और नॉलेज इस फील्ड में जिसको है वो लाइफ में सबसे ज़्यादा पैसा इस फील्ड में बना सकता है guys. This is Shivam signing off. I hope आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो तो लाइक बटन पे मौका मार दीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा गाइस। मैं आप लोगों को मिलूंगा अगले वीडियो में, तब तक के लिए जाओ।